Day 116 मतलब कि 15 अगस्त 2024 का जो हमारा study plan रहेगा वो है टोटल सब्जेक्ट्स को आठ घंटे देने, जिसमें से English को ढाई घंटा, Maths को दो घंटा, रीजनिंग को एक घंटा और जनरल को ढाई घंटे। और इस हिसाब से हमारा शेड्यूल रहेगा। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज भी कर सकते हो। English रीडिंग में हमें English Madhayam एडिटोरियल PDF पढ़ना, समझना और इसके बेसिस पे 25 क्वेश्चंस करने हैं। बाकी इसके ऊपर मैंने एक इन्फॉर्मेटिव video बनाया है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें मैंने बता रखा है कि कैसे हम डेली PDF का यूज़ कर सकते हैं। करंट अफेयर्स में जो भी हमने अभी तक कर रखा है वो सारे रिवाइज करना है। और वोकेबलरीज में, English वोकेबलरीज में जो भी आपके सोर्सेज है, जिस भी आप किसी बुक या किसी टीचर के नोट्स वगैरह से कर रहे हो, वहाँ से आपको करना है वोकैब 20, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन 1535 से 1550 तक, ईडियम्स 1010 से 1020 तक और फिक्स्ड प्रपोजिशन 145 से 150 तक। और English Grammar में Grammar के प्लेलिस्ट है Aman Vasisth Sir की, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें से लास्ट क्लास हमें 48 देखनी है, then उसके बाद हमारा English Grammar कंप्लीट हो जाएगा। हमने तरुण ग्रोवर सर से भी कर लिया और Aman Vasisth Sir से भी कर लिया। रीजनिंग में आपको PYQ करना है, फेज ट्वेल्व का जो अभी एग्जाम हुआ था टेंथ लेवल का सेट वन, और ये आपको PDF जो है ये आरबी Telegram Channel पे मिल जाएगी। जनरल स्टडीज़ वन में इकोनॉमिक्स का हमें रिवाइज करना है टॉपिक वाइज, और ये आप बुक वीडियो, वीडियो बुक या नोट से कर सकते हो। और ये थर्ड करना है, और मैंने इकोनॉमिक्स को थर्ड थ्री टॉपिक में डिवाइड कर रखा था, तो थर्ड हमें लास्ट करना है, इसको भी फिनिश। और Maths में PYQ चैप्टर वाइज करना है, ये आप किसी भी बुक या PDF से कर सकते हो। मिक्सचर एलिगेशन के क्वेश्चंस करने हैं डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चंस तक। और जनरल स्टडीज़ टू में इकोनॉमिक्स जो आप रिवाइज करोगे टॉपिक, वही आप प्रैक्टिस कर लोगे पिनेकल या किरण की बुक से, जो टॉपिक वाइज आती है। Maths में calculation and revision Maths Tricks App से करना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।